तो हेलो फ्रेंड, चलिए हम यूनिट आठ का रिवीजन शुरू करते हैं। ये फर्स्ट पार्ट होगा और इसमें हम political process in India पढ़ेंगे। सबसे पहले सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन को देख लेते हैं। तो जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो ऐसे ऑर्गेनाइजेशन या एसोसिएशन होते हैं जो किसी भी देश के सिटीजन्स द्वारा बनाए जाते हैं, जिसके माध्यम से वो अपने इंटरेस्ट को, अपने हित हैं उनको साधने का प्रयास करते हैं। सिविल सोसाइटी को किसी भी सोसाइटी का थर्ड सेक्टर के रूप में देखा जा सकता है। ये स्टेट से अलग होते हैं, पब्लिक स्पीयर में स्टेट से अलग होते हैं और प्राइवेट स्पीयर में ये फैमिली से भी अलग होते हैं। तो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन ना तो स्टेट होते हैं और ना ही ये प्राइवेट स्फीयर में फैमिली से इनको कंपेयर किया जा सकता है। थोड़ा सा इनके एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो चाइल्ड रिलीफ एंड यू एक क्राई फाउंडेशन है, national foundation of India N F I, Rajiv Gandhi foundation, self employed women's association SEWA और बचपन बचाओ आंदोलन, ये महत्वपूर्ण कुछ सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है। तो इंटरेस्ट ग्रुप क्या होते हैं? तो interest group is a group of those person who are bonded with each other by particular interest or gain motive and remain conscious of these bonds. Interest group in India example देखते हैं। चलिए, जो इंटरेस्ट ग्रुप होते हैं, इंटरेस्ट ग्रुप होते हैं वो एक ऐसे व्यक्तियों का समूह होते हैं जो आपस में, जो आपस में एक बॉन्ड से, एक बॉन्ड से जुड़े रहते हैं। और ये बॉन्ड क्या होता है? ये बॉन्ड होता है उनका कोई पर्टिकुलर इंटरेस्ट होगा, कोई गेन की चाहत होगी, कोई लाभ की चाहत होगी, और वो हमेशा अपने इस बॉन्ड के प्रति सतर्क रहते हैं, कॉन्शियस रहते हैं। देख लेते हैं वेरियस एग्जाम्पल देख लेते हैं इंटरेस्ट ग्रुप के। तो इंस्टीट्यूशनल जो इंटरेस्ट ग्रुप होते हैं, ये संस्थागत इंटरेस्ट ग्रुप होते हैं। तो इन ग्रुपों को फॉर्मली ऑर्गेनाइज किया जाता है, जो कि प्रोफेशनली एम्प्लॉयड पर्सन है ना, जिसमें which consist of professionally employed person, तो जो प्रोफेशनली एम्प्लॉयड पर्सन होते हैं उनसे मिलकर ये ग्रुप बने होते हैं। तो ये गवर्नमेंट मशीनरी का पार्ट होते हैं और उस पर अंदर से ही जो है तो इन्फ्लुएंस एग्जर्ट करने का प्रयास करते हैं। For example I A S association, I P S association, state civil services association, तो ये गवर्नमेंट के अंदर ही फंक्शन करते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, ये इनको फॉर्मली ऑर्गेनाइज किया जाता है और प्रोफेशनली एम्प्लॉयड पर्सन होते हैं इस इन मतलब सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, इंटरेस्ट ग्रुप के अंदर। चलिए एसोसिएशनल इंटरेस्ट ग्रुप देख लेते हैं। तो these are organised specialised group found for the interest articulation. तो ये ऐसे ऑर्गेनाइज्ड और स्पेशलाइज्ड ग्रुप हैं जिनके माध्यम से इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन का काम किया जाता है, लेकिन ये लिमिटेड गोल को परस्यू करते हैं। तो एग्जाम्पल क्या हो सकता है एसोसिएशनल इंटरेस्ट ग्रुप का भारत में? For example Indian Chamber of Commerce, trade union, for example A I T U C, All India Trade Trade Union Congress, teachers association, students association such as National Student Union of India, N S U I, A B V P. तो ये एग्जाम्पल हैं इंटरेस्ट ग्रुप के जो इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन का काम करते हैं। और सिस्टम्स अप्रोच में जो डेविड ईस्टन की है उसमें ये एक महत्वपूर्ण बात बताते हैं इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन का, जो इंटरेस्ट ग्रुप का काम होता है। चलिए इकोनॉमिक इंटरेस्ट ग्रुप देख लेते हैं। तो by economic pressure group we mean more or less spontaneous breakthrough into the political system from the society such as riot, demonstration, association और इसी प्रकार से एंड द लाइक। तो जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट ग्रुप होते हैं वो आउट ऑफ सडन इमर्ज हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल कोई राइट्स, किसी राइट के केस में कोई प्रदर्शन, धरना प्रदर्शन करना हो, असैसिनेशन के केस में, तो मतलब ये अचानक से है ना सोसाइटी में इमर्ज हो जाते हैं, इनका कोई सोर्स ओरिजिन नहीं होता है। नॉन एसोसिएशनल इंटरेस्ट ग्रुप, तो these are kinship and lineage group and ethnic regional status and class group that articulate interest on the basis of individuals, family, religious head. तो ये kind of kinship lineage group होते हैं, ग्रुप होते हैं और इनके पास एथनिक रीजनल स्टेटस और class group kind of distinction होता है और ये इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन का काम, इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन का काम करते हैं। किस आधार पर? इंडिविजुअल्स के आधार पर, फैमिली के आधार पर और रिलीजियन, रिलीजियस हेड के आधार पर ये इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन का काम करते हैं। These group have informal structure, तो इन ग्रुप्स का इनफॉर्मल स्ट्रक्चर होता है और इन ग्रुप में for example caste group, language group, तो ये काइंड ऑफ किनशिप और लीनिएज ग्रुप होते हैं।
और ये इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन जो करते हैं वो इंडिविजुअल, फैमिली, रिलीजियस हेड, इन सब मुद्दों के आसपास करते हैं। प्रेशर ग्रुप को देख लेते हैं। तो pressure group is an organised social group whose member share common attitude, belief and interest. तो प्रेशर ग्रुप एक ऑर्गेनाइज्ड, ऑर्गेनाइज्ड सोशल ग्रुप होता है, ऑर्गेनाइज्ड सोशल ग्रुप होता है जिसके मेंबर, जिसके मेंबर आपस में कॉमन एटीट्यूड रखते हैं, कॉमन एटीट्यूड रखते हैं, कॉमन बिलीफ्स रखते हैं और उनके कॉमन इंटरेस्ट होते हैं। It seeks to influence public policies without ever trying to take over any responsibility for the government action. तो वो जो पब्लिक पॉलिसीज़ हैं, पब्लिक पॉलिसीज़ हैं उनको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो गवर्नमेंट के जो एक्शन होते हैं, गवर्नमेंट एक्शन होते हैं उनकी कभी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते। In context of India, pressure groups also emerge in the form of social movement on the issue like protection of environment, corruption, human right, education, health and livelihood. तो भारत के केस में, भारत के केस में जो प्रेशर ग्रुप्स हैं ये सोशल मूवमेंट के रूप में भी इमर्ज हुए हैं। For example protection of environment, corruption, तो इंडिया अगेंस्ट करप्शन ये अन्ना हजारे द्वारा बनाया गया एक काइंड ऑफ मूवमेंट था। ह्यूमन राइट के इशू पर, एजुकेशन, हेल्थ और लाइवलीहुड के इशू पर ये काइंड ऑफ सोशल मूवमेंट के रूप में भी प्रेशर ग्रुप इमर्ज हुए हैं भारत के केस में। फॉर इंस्टेंस जो नर्मदा बचाओ आंदोलन है ये इंडिया अगेंस्ट करप्शन है ना, तो ये propagated public awareness on the issue of environment protection and corruption. तो जो इन नर्मदा बचाओ आंदोलन है वो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन की बात करता है और जो इंडिया अगेंस्ट करप्शन है वो करप्शन से डील करने की बात करता है। While pressing the government for a better policy outcome, और इस तरह वो गवर्नमेंट पर प्रेशर डालते हैं, गवर्नमेंट पर प्रेशर डालते हैं कि वो बेटर पॉलिसीज़ लेके आएँ जिसके माध्यम से जो करप्शन है या एनवायरमेंटल चैलेंज है उनको डील किया जा सके। तो प्रेशर ग्रुप इंडिया देख लेते हैं, तो एग्जांपल देख लेते हैं। तो different types of pressure groups in India, तो भारत में डिफरेंट जो अलग-अलग प्रकार के प्रेशर ग्रुप्स हैं उनको देख लेते हैं। सबसे पहले बिजनेस ग्रुप होते हैं, तो the Bengal chamber of commerce and the industry, ये बी एन सी सी आई, ये अठारह सौ चौंतीस में आता है। Associated chamber of commerce and industry of India, ASSOCHAM, ASSOCHAM ये उन्नीस सौ बीस में बनता है। Federation of Indian chamber of commerce and industry, FICCI, FICCI ये उन्नीस सौ सत्ताईस में आता है। ट्रेड यूनियन, तो for example all India trade union Congress A I T U C उन्नीस सौ बीस में बनता है। National Indian national trade union Congress I N T U C उन्नीस सौ सैंतालीस में बनता है। डेट याद रखिएगा दोस्तों। हिंद मजदूर सभा ये उन्नीस सौ अड़तालीस में बनता है।
भारतीय मजदूर संघ ये 1955 में आता है। स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन देख लेते हैं, for example All India Student Federation A I S F जो कि 1936 में बनता है। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ए बी वी पी उन्नीस सौ उनचास और National Students Union of India N S U I ये उन्नीस सौ इकहत्तर में आता है इमरजेंस में। एग्रेरियन ग्रुप देख लेते हैं तो ऑल इंडिया किसान सभा, ऑल इंडिया किसान सभा ये उन्नीस सौ उनतालीस में बनती है। भारतीय किसान यूनियन, भारतीय किसान यूनियन ये उन्नीस सौ सतासी में बनता है। वुमेन ऑर्गेनाइजेशन देख लेते हैं तो women's Indian association, women's Indian association ये उन्नीस सौ सत्रह में बनता है। All India women conference, all India women conference ये उन्नीस सौ सत्ताईस में बनता है। विमोचना ये एक वुमेन ग्रुप है, इसे उन्नीस सौ उन्यासी में बनाया गया था। Forum against oppression of women ये उन्नीस सौ अस्सी में आया था। स्त्री शक्ति संगठन, स्त्री शक्ति संगठन ये उन्नीस सौ नवासी में आया था। तो ये महत्वपूर्ण प्रेशर ग्रुप्स रहे हैं भारत के कॉन्टेक्स्ट में। सोशल एक्शन ग्रुप कौन से होते हैं? तो social action group can be identified as a group that is form to take social action which is essentially non violent though it may be militant. तो सोशल एक्शन ग्रुप ऐसे ग्रुप होते हैं जो सोशल एक्शन, सोशल एक्शन को करने के लिए जिनका जन्म होता है, तो सोशल एक्शन परफॉर्म करने के लिए बनाए जाते हैं, जो कि नॉन वायलेंट होते हैं नेचर में। तो ऐसे सोशल एक्शन जो नॉन वायलेंट होंगे वही सोशल एक्शन परफॉर्म करने के लिए ये ग्रुप जो है तो बनाए जाते हैं। तो जो इस प्रकार के ग्रुप होते हैं वो नॉन वायलेंट होते हैं, लेकिन मिलिटेंट हो सकते हैं। तो मिलिटेंट इसमें, मिलिटेंट एक्टिविटीज़ में हो सकती है। The work of social action group is to be is to create transformative change. तो इनका जो वर्क होता है सोशल एक्शन ग्रुप का, सोशल एक्शन ग्रुप का, उसका होता है ट्रांसफॉर्मेटिव चेंज लाना। Social action group take the shape of both public and people centred advocacy design to influence public opinion और public attitude in order to empower the. तो इनका जो मुख्य उद्देश्य होता है वो मार्जिनलाइज्ड सेक्शन है, जो बॉटम ऑफ पिरामिड में लोग हैं उनको एम्पावर करने की ये बात करता है, और इसके लिए यह पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन का भी शेप ले सकता है और people centred people centred advocacy group advocacy group भी बन सकता है। इसके माध्यम से ये पॉलिसीज़, पब्लिक पॉलिसी और पब्लिक एटीट्यूड को इन्फ्लुएंस कर करे, जो कि जो मार्जिनलाइज सेक्शन है, दबे कुचले लोग हैं, उनको एम्पावर किया जा सके। इलेक्टोरल पॉलिटिक्स देख लेते हैं इंडिया में, तो इम्पोर्टेंट टर्म देख लेते हैं इलेक्टोरल पॉलिटिक्स। तो वन पार्टी डोमिनेंस, तो जब एक ही पार्टी काफ़ी लंबे समय तक पॉलिटिकल सिनेरियो में डोमिनेट करती है तो उसे वन पार्टी डोमिनेंस कहा जाता है। For example Indian National Congress ने वन पार्टी डोमिनेंस मेंटेन किया उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ तक, तो लगातार सत्रह वर्ष इसने काइंड ऑफ बीस साल राज किया as a single political party. तो ये वन पार्टी डोमिनेंस को कहा जा सकता है। लेकिन उन्नीस सौ सड़सठ के इलेक्शन में the Congress party won a majority with just over forty percent of the votes. तो कांग्रेस पार्टी ने जो मेजोरिटी हासिल की थी वो केवल फोर्टी परसेंट वोट के साथ हासिल की थी और saw consolidation of opposition party from the onward in more and more state. तो और इसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ के बाद मतलब ये कहा जाता है कि जो कांग्रेस सिस्टम है उसका ब्रेकडाउन यहीं से शुरू हुआ और इसके बाद कांग्रेस पार्टी ने लगातार जो अपोजिशन पार्टी थी उनको कंसोलिडेशन को देखा स्टेट दर state. This phase till nineteen sixty seven is termed as one party dominance in state politics of India. तो उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ सड़सठ के बीच के इस काल को वन पार्टी डोमिनेंस सिस्टम कहा जाता है। कोalition गवर्नमेंट, तो ये क्या होता है? तो एक पार्लियामेंट्री सिस्टम में जब कोई भी पार्टी इलेक्शन में क्लियर कट मेजोरिटी नहीं प्राप्त कर पाती है, तब अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज आपस में कोऑपरेट करती हैं और एक गवर्नमेंट बनाती हैं और इसी अरेंजमेंट को कोalition गवर्नमेंट कहा जाता है। ईवीएम क्या होता है? तो ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, इसके माध्यम से वोट्स को रिकॉर्ड किया जाता है। इसका फर्स्ट यूज सेवेंटी पारूर असेंबली में किया गया था। केरला की ये असेंबली थी और उन्नीस सौ बयासी का साल था। वीवीपैट, तो ये इसका फुल फॉर्म क्या है? Voter verifiable paper audit trail, VVPAT. ये इंडिपेंडेंट सिस्टम है जो कि ईवीएम मशीन से अटैच होता है और ये वोटर्स को अलाउ करता है कि वो अपने वोट्स को वेरीफाई कर सकें कि जिस पार्टी को वोट देना चाहते थे वोट उसी पार्टी को गया है कि नहीं। तो फॉर एग्जांपल कोई व्यक्ति जो बीजेपी को वोट देना चाहता है, कोई व्यक्ति आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस को वोट देना चाहता है, तो उसको ये मतलब काइंड ऑफ सुविधा होगी जब वो बाट वोट डाले तो उसे समझ में आ जाए कि काइंड ऑफ मैंने मैंने कांग्रेस को वोट दिया है या बीजेपी को वोट दिया है, जिस पार्टी को उसने वोट दिया है, तो वो थोड़े समय के लिए वहाँ पर फ्लैश होता है, उसके माध्यम से वो जान जाता है कि वोट जो मैंने सोचा था उसी पार्टी को गया। VVPAT with EVMs were used for the first time in a by election from fifty one Noksen S T assembly constituency of Nagaland. तो नागालैंड की नागालैंड की एक fifty one Noksen S T assembly थी, उसमें पहली बार वीवीपैट का उपयोग ईवीएम के साथ किया गया था। तो ये महत्वपूर्ण है, इसको पूछा भी गया है। नोटा, तो नोटा का फुल फॉर्म क्या होता है? None of the above. It is the option which enable the voter to officially register a vote of rejection for all candidates who are contesting. तो ये काइंड ऑफ एक ऑप्शन है जिसके माध्यम से एक वोटर जितने भी कैंडिडेट लड़ रहे हैं किसी भी इलेक्शन में इन अ पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूंसी, है ना, एक पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूंसी में जितने भी कैंडिडेट्स लड़ रहे हैं उनको रिजेक्ट करने का ऑप्शन नोटा देता है। If a voter chooses to press NOTA, it indicate that the voter has not chosen to vote for any party. तो अगर एक व्यक्ति, एक वोटर नोटा को दबाता है तो इसका मतलब है कि उसने किसी भी पार्टी को वोट देने से इनकार कर दिया है। In landmark judgment of Supreme Court of India on twenty seven September two thousand thirteen ruled that the right to register a none of the above vote, none of the above vote in election should apply. तो एक लैंडमार्क जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने 27 सितंबर 2013 को ये कहा। तो लैंडमार्क जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने, जो कि 27 सितंबर 2013 को आता है, ये कहा कि नन ऑफ द एबव जो नोटा है वो इलेक्शन में अप्लाई किया जाना चाहिए। This symbol appear in the last panel on the electoral on all electronic voting machine. तो ये जो सिंबल है वो सभी ईवीएम में लास्ट में रहता है। The main objective of NOTA option is to enable electors who do not wish to vote for any of the candidates to exercise their right to reject without violation of secrecy of their decision. तो इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है, वो जो इलेक्टर्स हैं, जो किसी भी पार्टी को वोट देना नहीं चाहते हैं तो उनको काइंड ऑफ़ एक ऑप्शन देता है, जिसके माध्यम से वो अपने राइट टू रिजेक्ट को एक्सरसाइज कर सकें और लोगों को, दूसरे लोगों को पता भी ना चले, उनकी सेक्रेसी भी मेंटेन हो जाए। चलिए तो इसमें नाइन नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में देख लेते हैं। तो इंटरनेशनल कांग्रेस अठारह सौ पचासी में इसका जन्म होता है। सिंबल क्या है? हैंड है। फाउंडर कौन कौन से थे? पंजा पंजा काइंड ऑफ़ सिंबल है। Founder A O Hume, W C Banerjee, Surendra Nath Banerjee, ये इसके फाउंडर रहे हैं। और अभी वर्तमान में कांग्रेस के लीडर कौन है? मल्लिकार्जुन खड़गे। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, ये 1980 में इसका जन्म होता है। सिंबल क्या है? लोटस, कमल का फूल। इसके फाउंडर रहे हैं लाल कृष्ण आडवाणी, भैरव सिंह और भैरव सिंह शेखावत। प्रेजेंट में इसके कौन नेता हैं? JP Nadda. Communist party of India, ये 1925 में बनती है। इसका जो सिंबल है क्या है? Ears of corn and sickle, तो एक हंसिया है, हंसिया है और जो काइंड ऑफ ये कॉर्न होता है वो इसके ईयर्स, मतलब जो, तो इस प्रकार ईयर्स ऑफ कॉर्न और सिकल इसके सिंबल हैं। इसके जो फाउंडर रहे हैं एम एन रॉय रहे हैं और वर्तमान में इसके लीडर डी राजा हैं। Communist party of India Marxist C P I M, इसको उन्नीस सौ चौंसठ में बनाया गया था। सी पी आई जो नॉर्मल है उसको 1925 में बनाया गया था। इसका सिंबल क्या है? हैमर, सिकल और स्टार, तो हथौड़ा, हंसिया और चाँद। फाउंडर कौन थे? ज्योति बसु और ई एम नंबूदरी पाद, ये इनके फाउंडर रहे हैं। और लीडर कौन है अभी वर्तमान में? सीताराम येचुरी जी अभी इसके लीडर हैं। जो बहुजन समाजवादी पार्टी है उसे उन्नीस सौ चौरासी में बनाया गया था। सिंबल क्या है? हाथी। फाउंडर कौन थे? काशीराम, काशीराम जी। और लीडर अभी वर्तमान में कौन है? सुश्री मायावती, बहन मायावती। जो सिक्स्थ पार्टी है वो नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी है, एनसीपी। इसको उन्नीस सौ निन्यानवे में बनाया गया था। इसका जो सिंबल है घड़ी है, घड़ी इसका सिंबल है। और इसके जो फाउंडर रहे हैं शरद पवार और तारिक अनवर, तारिक अनवर और शरद पवार। पी ए संगमा भी इसके फाउंडर रहे हैं। अभी वर्तमान में भी शरद पवार जी ही हैं इसके leader. All India Trinamool Congress तो टीएमसी, टीएमसी तो इसके जो सिंबल क्या है? Twin flowers of twin flowers grass, तो दो फ्लावर वाली ग्रास इसका सिंबल है। और इसके जो फाउंडर रही हैं ममता दीदी रही हैं और लीडर भी वर्तमान में वही हैं। नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी, ये इसका जो सिंबल है वो, वो किताब है किताब है इसका सिंबल। और इसके जो फाउंडर रहे हैं वो पी ए संगमा रहे हैं। पी ए संगमा एनसीपी के भी मतलब फाउंडर रहे हैं तो उनसे ब्रेकअप करके ये फिर एनपीपी बनाते हैं 2013 में। और इसके जो वर्तमान में लीडर हैं वो हैं कोनराड शर्मा, कोनराड संगमा। आम आदमी पार्टी 2012 में सिंबल क्या है? झाड़ू है। और फाउंडर अरविंद केजरीवाल, प्रशांत भूषण, योगेंद्र यादव, ये इनके फाउंडर रहे हैं। और इसमें जो अभी जो वर्तमान लीडर हैं वो अरविंद केजरीवाल ही हैं। चलिए मेजर स्टेट पॉलिटिकल पार्टी देख लेते हैं इंडिया में कौन कौन सी हैं। समाजवादी पार्टी उन्नीस सौ बानवे में इसका जन्म होता है। इसका सिंबल क्या है? साइकिल। तो अखिलेश यादव की साइकिल। फाउंडर कौन थे? मुलायम जी थे। और अभी वर्तमान में लीडर अखिलेश यादव हैं। राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी उन्नीस सौ सत्तानवे में इसका जो सिंबल है लालटेन है। और इसको बनाया किसने था? लालू प्रसाद यादव ने। वर्तमान में भी लालू जी इसके यादव हैं और उनके जो सुपुत्र हैं तेजस्वी यादव, वो भी काम धाम देखते हैं इसका। जेडीयू को देख लेते हैं, जनता दल यूनाइटेड 2003 में बनती है। और इसका जो सिंबल है वो एरो है, तो मतलब एरो, ये काइंड ऑफ़ धनुष। इसके फाउंडर कौन थे? शरद यादव, जॉर्ज फर्नांडिस और नीतीश कुमार। वर्तमान में कौन लीडर है? नीतीश कुमार, जो बिहार के भी सीएम भी हैं। डीएमके तो द्रविड़ तो डीएमके द्रविड़ मुन्नेत्र डीएमके का सिंबल क्या है? राइजिंग सन है। और फाउंडर के थे, कौन थे? सी एन अन्नादुरई। और वर्तमान में इसके लीडर क्या हैं? कौन है? M K Stalin. A I D M K इसके जो सिंबल है वो दो लीव्स हैं, दो पत्ती हैं। और इसके जो फाउंडर रहे हैं वो एम जी एम जी रामचंद्रन रहे हैं। और लीडर अभी वर्तमान में कौन है? ई मधु, मधुसूदन, ई मधुसूदन अभी इसके वर्तमान में लीडर हैं। तेलुगु देशम पार्टी टीडीपी ये उन्नीस सौ बयासी में बनती है। और इसका भी सिंबल बाइसिकल है, लेकिन इसका जो बैकग्राउंड है, जहाँ मतलब जो जिस झंडा होता है उसका जो बैकग्राउंड होगा वो येलो है। और जो समाजवादी पार्टी की जो साइकिल का बैकग्राउंड है वो लाल है, आपने देखा होगा। फाउंडर कौन थे? N T Rama Rao, N T Rama Rao. और वर्तमान में इसके लीडर कौन है? चंद्रबाबू नायडू। असम गण परिषद ये उन्नीस सौ पचासी में बनती है।
सिंबल एलिफेंट है और elephant elephant with red, white and blue, तो इसमें तीन कलर भी मेंशन है, रेड, वाइट और ब्लू। इसका थोड़ा सा आप देख लीजिएगा। इसके फाउंडर कौन से हैं? प्रफुल्ल कुमार महंता हैं और वर्तमान में अभी अतुल वोरा इसके लीडर हैं। शिवसेना उन्नीस सौ छियानवे में इसका जन्म होता है। बो एंड एरो, तो तलवार, धनुष और तलवार इसका भी सिंबल है। और फाउंडर इसके बालाजी साहब ठाकरे थे, बाला साहब ठाकरे थे, लेकिन वर्तमान में एकनाथ शिंदे हो गए हैं। और अभी अभी मतलब बाला साहब जो मतलब ग्रुप था, शिंदे ग्रुप और ठाकरे ग्रुप, तो शिंदे ग्रुप को रियल मतलब सिंबल दे दिया गया है अभी अभी मतलब इलेक्शन कमीशन के द्वारा। शिरोमणि अकाली दल, तो इसका बीम बैलेंस सिंबल है, बीम बैलेंस। फाउंडर कौन थे? सरदार सरमुख सिंह चुब्बल और मास्टर तारा सिंह। लीडर अभी कौन है वर्तमान में? सुखबीर सिंह बादल हैं, महत्वपूर्ण लीडर हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा जे एम एम उन्नीस सौ बहत्तर में, बो एंड एरो इसका भी इन, इनका भी सिंबल है, लेकिन जो बैकग्राउंड है वो ग्रीन है। फाउंडर कौन थे? विनोद बिहारी महंतो। वर्तमान में हेमंत सोरेन है और ये सीएम है अभी भी झारखंड के। बीजू जनता दल, तो इनका जो सिंबल है ये शंख है, शंख है जो कि राइट टर्न है, मतलब उसका जो उसको जो मतलब काइंड ऑफ रखा गया है वो राइट में टर्न करके रखा गया है। फाउंडर नवीन पटनायक, लीडर भी नवीन पटनायक ही हैं। Famous commentator of Indian politics इसको देख लेते हैं। तो रजनी कोठारी जो 2020 में क्वेश्चन आ भी चुका है, मतलब कॉन्सेप्ट है ये कांग्रेस सिस्टम का कॉन्सेप्ट देती हैं, देते हैं। और दोस्तों इनका नाम रजनी है लेकिन है ये पुरुष, तो कांग्रेस सिस्टम है, कॉन्सेप्ट महत्वपूर्ण है इसका कांग्रेस सिस्टम जो दिसंबर 2018 में पूछा भी गया था। और पॉलिटिसाइजेशन ऑफ कास्ट, तो politicisation of caste and casteisation of casteisation of politics, तो ये इनका कॉन्सेप्ट किस प्रकार कास्ट का राजनीतिकरण कर दिया गया है और राजनीति का कास्टीकरण मतलब जो है तो जातिकरण, जातिवाद हो गया है। व्यूज़ क्या है? Caste in India function as a pressure group, तो भारत में जो कास्ट है वो एक प्रेशर ग्रुप की तरह काम करती है। He term social movement as non party political formation, तो जो सोशल मूवमेंट है उन्हें वह नॉन पार्टी पॉलिटिकल फॉर्मेशन कहते हैं। वो लोकायन के, लोकायन के फाउंडर भी रहे हैं। बुक्स देख लेते हैं, कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स जो कि 1970 में आती है और पॉलिटिक्स इन इंडिया 1970 में ये भी आती है। रुडोल्फ एंड रुडोल्फ ये ब्लॉक कैपिटलिज्म का कॉन्सेप्ट देते हैं।
और इनका मॉडर्निटी ऑफ ट्रेडिशन एक महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है। तो मॉडर्नाइजेशन ऑफ ट्रेडिशन और ट्रेडिशनलाइजेशन ऑफ मॉडर्निटी, ये इनका कॉन्सेप्ट है। थ्री टाइप्स ऑफ मोबिलाइजेशन की बात करते हैं तो एक हॉरिजॉन्टल मोबिलाइजेशन कास्ट का, वर्टिकल मोबिलाइजेशन और डिफरेंशियल मोबिलाइजेशन ऑफ कास्ट। तो ये तीन टाइप के मोबिलाइजेशन की बात करते हैं। एक तो हॉरिजॉन्टल मोबिलाइजेशन, फिर एक वर्टिकल मोबिलाइजेशन और ये डिफरेंशियल मोबिलाइजेशन। व्यूज इनकी हैं कि इंडिया एक वीक स्टेट है ना, तो इंडिया एक वीक या स्ट्रांग स्टेट है, ऐसा इनका व्यू था। बुक कौन सी थी? तो modernity of tradition, political development in India, in pursuit of Lakshmi, the political economy of the Indian state, ये बहुत महत्वपूर्ण बुक है। Post modern Gandhi and other essays, Gandhi in the world at world and at home, Myron Weiner, ये पॉलिटिक्स ऑफ स्कैरसिटी की बात करते हैं और ये दो टाइप के पॉलिटिकल कल्चर की बात करते हैं, एलिट कल्चर और mass culture. Myron Weiner focused on state politics of West Bengal, तो ये वेस्ट बंगाल की पॉलिटिक्स पर ध्यान देते हैं। इनकी महत्वपूर्ण बुक थी politics of scarcity, public pressure and political response in India, party building in new nation, the Indian National Congress और इंडियन पैराडॉक्स, ये भी बहुत महत्वपूर्ण बुक है, आ भी चुका है। मॉरिस जोन्स कॉन्सेप्ट क्या है? बारगेनिंग फेडरलिज्म, मतलब जो एक मोल भाव वाला फेडरलिज्म होता है वो। सेंटली आइटम्स, ये कॉन्सेप्ट देते हैं सेंटली आइटम का। तो there are three different language, तो लैंग्वेज ऑफ ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स, वो एक ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स की लैंग्वेज है। Language of modern western politics, तो मॉडर्न जो वेस्टर्न पॉलिटिक्स है उसकी लैंग्वेज, और language of saintly item items, तो जो संत होते हैं उनके काइंड ऑफ लैंग्वेज। व्यूज़ क्या हैं कि उनका व्यूज़ था कि जो विनोबा भावे हैं वो सेंट सेंटली आइटम को रिप्रेजेंट करते हैं। Indian party system from nineteen seventy nineteen forty seven to nineteen sixty seven dominant party system कहते हैं। और रजनी कोठारी कांग्रेस सिस्टम बोलते हैं, जो फेज था उन्नीस सौ सैंतालीस उन्नीस सौ सड़सठ के बीच में। बुक्स क्या क्या हैं तो India's political miracle, politics mainly Indian और the government and the politics of India. चलिए आगे बढ़ते हैं, पार्था चटर्जी के बारे में जानते हैं। तो ये पॉलिटिकल सोसाइटी कॉन्सेप्ट देते हैं, political society derivative discourse concept देते हैं और एंटी कॉलोनियल नेशनलिज्म का भी कॉन्सेप्ट देते हैं। तो उनका मानना है कि कॉलोनियल नेशनलिस्ट है ना, नेशनलिज्म की तीन फेजें हैं, फिर तीन स्टेजेस हैं। मूवमेंट ऑफ डिपार्चर, तो डिपार्चर का movement, movement of manoeuvre, manoeuvre का मूवमेंट और मूवमेंट ऑफ अराइवल। तो ये काइंड ऑफ टेक्निकल वर्ड है दोस्तों, इनको याद ही करना पड़ेगा। व्यूज़ क्या है तो पार्था चटर्जी को सबाल्टर्न जो स्टडीज कलेक्टिव है उसका फाउंडर माना जाता है। Partha Chatterjee favoured political society and criticise civil society. तो वो पॉलिटिकल सोसाइटी को फेवर करते हैं और सिविल सोसाइटी को क्रिटिसाइज करते हैं। और वो थीमेटिक और प्रॉब्लमेटिक, है ना, तो उन्होंने इसका आइडिया दिया था थीमेटिक और प्रॉब्लमेटिक का। बुक कौन कौन सी थी? तो nationalist thought and the colonial world, एक डेरिवेटिव डिस्कोर्स, तो ये इन्होंने दी बुक लिखी थी। The nation and its thought, fragments, colonial and post colonial histories, the politics of governed, popular politics in the most of the world, in most of the world. Subaltern school thinker कौन कौन से थे? तो इसमें पार्था चटर्जी आते हैं और रंजीत गुहा। तो डोमिने इनका क्या था कि डोमिनेंस विदाउट हेजमनी, ये महत्वपूर्ण बुक थी, dominance without hegemony, history and power in colonial India. Gayatri Spivak, तो ये इनका महत्वपूर्ण बुक थी can the subaltern speak, reflection on history of an of an idea. Ranjit Guha and Gayatri Spivak दोनों मिलकर एक बुक लिखती हैं, सेलेक्टेड सबाल्टर्न स्टडीज़। तो चलिए अमर्त्य सेन के बारे में जान लेते हैं। तो इन्होंने कैपेबिलिटी अप्रोच दिया है, जस्टिस की कैपेबिलिटी अप्रोच दिया है, और इन्होंने ह्यूमन डेवलप इंडेक्स को क्रिएट करने में महबूबुल महबूबुल हक के साथ बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उन्होंने इंस्ट्रूमेंटल फ्रीडम का कॉन्सेप्ट दिया था और वो पाँच प्रकार की फ्रीडम की बात करते हैं, political freedom, economic freedom, social freedom, transparency guarantee और प्रोटेक्टिव सिक्योरिटी। बुक देख लेते हैं, poverty and famines an essay on the entitlement and deprivation, inequality reexamined, development as freedom, the argumentative Indian, identity and violence, the idea of justice. तो ये महत्वपूर्ण बुक है उनकी। अतुल कोहली, तो ये क्राइसिस ऑफ गवर्नेबिलिटी का कॉन्सेप्ट देते हैं। For Atul Kohli, crisis of governability is the breakdown of Congress system and inability of any other political party to take its place. तो जो क्राइसिस ऑफ गवर्नेबिलिटी की बात करते हैं तो उनका मतलब था कांग्रेस सिस्टम के टूटने से और ऐसी कोई पॉलिटिकल पार्टी उसके बाद नहीं हुई जो उस कांग्रेस का स्थान ले सके 2014 तक। वो कौन कौन थी? The state and poverty in India, democracy and discontent, the success of Indian democracy, तो डेमोक्रेसी पर इनका फोकस रहा है Atul Kohli. Poverty amid plenty in Indian in new India, तो ये पावर्टी और डेमोक्रेसी दो चीज़ों पर लिखते हैं। पॉल ब्रास, तो ये उनका जो कॉन्सेप्ट है functionalism in Indian politics, functionalism की बात करते हैं। फोकस क्या था इनका? रायट, फियर और डेपुटेशन पर था। कलेक्टिव वायलेंस के क्या क्या फॉर्म हो सकते हैं? तो रायट्स, जेनोसाइड, तो मास स्केल पर जब कत्लेआम होता है उसको जेनोसाइड कहते हैं।
व्यूज़ क्या थे? तो Paul Brass focused Indian state politics of Uttar Pradesh. तो उत्तर प्रदेश की पॉलिटिक्स पर उन्होंने ध्यान दिया था। फैक्शनल बुक क्या था, क्या थी? Factional politics in an Indian state, the Congress in Uttar Pradesh, the Congress party in Uttar Pradesh, language, religion and politics in North India, Grevin Austin. तो ग्रेविन एस्टिन कहते हैं कि नेहरू, पटेल, आज़ाद और जो ये प्रसाद मतलब राजेंद्र प्रसाद, इनकी जो टीम थी ये ओलिगार्की टीम थी, मतलब rule of chosen few. Constitution assembly was Congress, तो जो संविधान सभा थी वो कांग्रेस थी और कांग्रेस संविधान सभा थी। तो ये काइंड ऑफ एक मेटाफोर है, इसके माध्यम से वो कहते हैं कि संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस संविधान सभा थी। Both fundamental rights and D P S Ps are concerns of constitution. तो दोनों डी पी एस पी और फंडामेंटल राइट दोनों मिलाकर कॉन्स्टिट्यूशन की अंतरात्मा बनाते हैं। बुक कौन कौन थी? The working democracy, working democratic constitution, Indian experience, the Indian constitution, corner stone of a nation, corner stone of a nation, ये उनकी दो महत्वपूर्ण बुक थी। क्रिस्टोफर जेफरी लॉट ये साइलेंट रिवोल्यूशन का कॉन्सेप्ट देती हैं, दे, दे, देते हैं अपने book India silent revolution, the rise of lower caste in North India. उनकी बुक्स और कौन सी महत्वपूर्ण बुक थे? तो religion, caste and politics in India और हिंदू नेशनलिज्म अ रीडर। तो इनकी कुछ महत्वपूर्ण बुक्स हैं। चलिए अभी के लिए इतना ही रहने देते हैं, आगे सोशल मूवमेंट से स्टार्ट करेंगे। तो अगर आपको दोस्तों ये वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो लाइक सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं अगले इसी पार्ट के इस नेक्स्ट सीरीज़ में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच और।